कर दोस्तों अभी रात के नो बज़ रहे हैं अभी एक रेस्क्यू कॉल के लिए हमको गुलावा आया है अभी हम पिटरवार से करीबन 10 किलोमेटर दूर चंडीपूर एक वस्ती है वहीं पर जा रहे हैं अभी तक समझ में नहीं आया है कि कौन सा साप है उन तो पूछे भी थे हम लेकिन उन लोग पहचान नहीं पा रहे थे तो रेस्क्यू के लिए हम लोग निकल चुके हैं बार बार फोन आ रही है तो कि घर के लोग पूरा परेसान है बहुत सारे मिलते हैं आके वीडियो में राश्टा दीजेए राश्टा दीजेए राश्टा दीजेए राश्टा दीजेए प्रांप बेरत एंगो भा मैं प्राट बागता कुल जिसे नह कंपंडी भुड़का और स्वार्म कर जो खिना इदो यह पांग जो ज्यर्द। है ौबचू बड़का थज़ast अब पागार दोपाई संदेगे? जानए मुट इपकार दिया चैचव सबसक्त भागार जोचाई कर लोगे भागार जा साइथ जला पूब रहे ले डाल कि लेगा माणिवा यह पागार भागार अन्दर ने रहे रहा तुन्देग लेख लेख में खर तुरी कजाए जास्थ मेंये बताति अपार प्रड़ना Read बिद्वार तान कहीं नहीं हमाने जंग करतो हैं किसे धुद करता हैं कि अजिए भ्रॉत करता हैं अब जो झाल, एक जपने को घजग को टाँए, जवेहां जो जब जोग एग जह जगर छाँप में जोगा हूंग जब इसकी काशा है झाल, जग जग एक जग जग भाईए जगग जगग आप जगोंज जग एक ऑट जगे हंग गिवान, कालने कोछrist भी एंवाद भी मैं सबादीक, हिरोर्चल वर भाही आन्तॅ कर्या है मिलोक टुनय करता है मिलोक जा पतल लोक एँ . मिलोक हुट मोच्यू कोड़िए प्रेष्ट का निल्वाना थे उल्वाना थे उल्वाना आी निखा जो जाका है जबाइगे हैं रुप्या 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 फक्ति का इंड इस प्रुप्या अरु Śूर्शा से अरे जारा ज़ान्याeten घरे जा रहा है इस दप्रेट कि अरे ग्यारे जारा एंदर मेने निखले का निखले के ठीक ना जीज़ कि चाटिये का नहीं temple जा सigne तक भूजी तक हो मिरने का ड़ने fact Nat kadar la बाडबस पार बार क्यों समा घर नका स़्न। क्यों स्द्ध्थोर भंस करे नकल प्राम थाऊच ज्भान यह काफी पुराना साफ है, करेबी साल का है गर्रकंदी नहीं घंस高री गरा करनने लोगे जहें है करेबी बेली बनाणे शंव यह कि भी दो बेल को चेहर दोना सावि तर्मी कातो सिर्जाता है भिली के लुप है उ helps which is अक्रेबी आठा गयि काती सेर्फ बहुत कोई दूधिया खरिष के नाम से जानते हैं और ये करेबन 20-25 साल का उमर का है काफी मोटा है कि इसमें निरो टॉक्सिन जहर पाए जाता है जो कि नर्वस सिस्टम को आपको डेमेज करता है ये काटने से आप का हालत कोमा में भी जा सकते हैं और उल्टिया होने लगेगी खरीर में पूरी बदन में दर्द होने लगेगा और सुजन हो जाएगा इसका काटा हुआ साप कोई मंत्र नहीं होता है आप जो बोलते हैं कि साप मंतर से पकड़ लिए ओजा सोखा आया मंतर शे निकाल दिया कोई मंतर नहीं होता है साप मेरे पास ले आईए हम उस好吃 को पतादेंगे कि मंतर हे की नहीं है आधिक है लेकिन जूर्माइट कर देंगे पर किने कि नहीं चोड़ मोनदध complaint कि तो बोलब और का मोटा है और हाला उल्ला होने से लेक्शोद से इसको सुनाई नहीं देता है, साप कान नहीं होता है, यह अपना भाइबरेशन को पकड़ता है, जीब जो निकलता है ना, उससे अपना भाइबरेशन को पकड़ता है, जो इतने लोग हैं यहाँ पे, वो भाइबरेशन से, कमपन से महसूस करता है कि कितने लोग हैं और कितनी हेला हो रही है आपो आज किसनी हो रही है घंगल में छोड़ेंगे ले चाने करते हैं क्योंकि हम लोग यहां पर आयल में है, नाची जा सकते हैं, ठीक है? हाँ, फस्ट में आयल है, आयल में एंटी डेनम रहता है इसाब जहां से निकला था, हम एक पद चेक कर लेते हुआ है, अधी कि ऑसकते हैं जौरा में भी हो सकते है इसी जटाम चेक कर आते है एपार कर दिया लिए, जो आपार आपड़ी है। एधर इंग नहीं किया लिए लिए, फिक एधर इंग नहीं लिए। ले फुरे जो सामको रखेंगेािज लिए। ढगे अपक हारे typically मैं शेहरा बिपन आपक हो TWO आपक हारे क्याओ है के दो यह शेहा बाद्रेजकाar शेड़ा देरा शेटर्वान का निया का दुषार हूं घेल के लेगें नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल सीवी सिनेक में कल रात एक सांप रेस्क्यू क्या मेरे पास को लाया था तो रेस्क्यू करके सांप को लाया थे बहुत रात हो चुकी थी और काफी भीड होने के कारण अच्छा से वीडियो बनने पाया था जादा जानकारी नहीं दे पायते हैं तो अभी हम इसे जंगल की और छोड़ने के लिए लाएं देख सकते हैं यह गहमन प्रजाती का कोबरा शांप है जो की नीरो टॉक्सिन जहर पाया जाता है इसमें और काफी मोटा है करीबन 20 से 25 साल उमर होगा इसका तो इसे अभी हम बहार निकालते हैं और जंगल में रिलीश करने के लिए लाए हैं इसके रात करीब 10 बजे हम इसे रेस्क्यू किये थे और काफी बड़ा है देख सकते हैं इसे स्पेक्टिकल कोब्रा कहा जाता है और काफी बड़ा होने के कारब देख सकते हैं और उमरिस का लगभग काफी अग्रिशिव है और यह करीब 20 से 25 शाल उमर होगा जरूर इसके देख सकते हैं कि अग्राइट भी कर रहा है कि जोले को वाइट कर लिए कि मेंघकल कर रहा है और घान कि ओर को रगएगा कर बास्ते हैं झाल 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 कि अगरेशिव हो चुका है और बहुत बहुत बार बाइट कर चुका जोले में देख सकते हैं कि जोला में भी जहर आ चुका है काफी साप जब डरते हैं तभी बाइट करते हैं और यह जोला देखके डर रहा है कि हमको जखम करने के लिए आया मेरे को हमको मारने के लिए आ रहा है इसलिए ज़्यादा बाइट कर रहा है परिसान है कभे भे साप से दूरी बना के रखे और इसी तरह ही बाइट कर लेता जब भी इसके सामने जाते हैं कोई तो सीधा बाइट कर लेगा इसलिए साप से जब भी आपका मुलाकात हो अब यहीं कर देंगे आप इसे जंगल की और छोड़ देते हैं उपर की और चला जाये है कि अज़ीए कि आप इसे अब चाहिए कि इस यह ज़िए पर ना चाहिए आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है जरूर से जरूर कॉमेंट में बता है और अभी हमेरी से रिलीज कर चुके हैं हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दे बेल आइकन को दबा दे और शेर और लाइक जरूर कर दे और इनी सब्दों के साथ जय हिन जय भारत मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में